दोस्तों नमस्कार, होम्यो ज्ञान चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही स्पेशल सब्जेक्ट लेके आए हैं, Hair loss. दोस्तों हमें बहुत सारे हमारे दर्शकों का कमेंट आ रहा था कि हम एक वीडियो बनाएं Hair loss पे। <clears throat> तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ये Hair loss के बारे में है कि हम Hair loss को होम्योपैथिक वे से कैसे ट्रीट कर सकते हैं। दोस्तों ये ध्यान से अपनी स्क्रीन को देखिएगा, इसमें हमने Hair loss के तीन टाइप बताए हैं जो मोस्ट कॉमन तीन टाइप हैं, कैसे ये Hair loss होता है और उनके तीन जो है मोस्ट कॉमन टाइप्स क्या हैं। पहला है मेल पैटर्न बाल्डनेस, जो मोस्टली लोगों में देखने को मिलता है, मेल्स में मिलता है, पुरुष में मिलता है। इसमें से बीच में से, सर के बीच में से बाल उड़ जाते हैं, धीमे धीमे कम होते चले जाते हैं। और मेल पैटर्न बाल्डनेस बाल्डनेस जो है वो हेरिडेटरी भी हो सकता है, यानी कि अनुवांशिक भी हो सकता है। अगर ये किसी को है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि उनके फादर को या फोर फादर को मेल पैटर्न बाल्डनेस रहा हो। <clears throat> उसके अलावा सेकंड जो है वो Alopecia है। Alopecia के केस में अगर स्कैल्प पर कोई इन्फेक्शन हो जाता है या हार्मोनल चेंज हो जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं बहुत तेज़ी से, तो चकत्ते के रूप में, स्पॉट के रूप में बाल्डनेस हो जाता है। वो चकत्ते जहाँ जहाँ हो जाते हैं वहाँ कोई बाल नहीं रहता है या बहुत कम बाल हो जाते हैं, उस जगह पर बाल आपको नहीं देखने को मिलेगा। तीसरा है हेयर थिनिंग, जो एज के हिसाब से भी हो जाता है। अगर बॉडी के अंदर में मिनरल्स की कमी हो जाए, सीवियर कमी हो जाए, लेडीज़ों में ज़्यादा होता है। अगर जो है <clears throat> आयरन की कमी हो जाए, हीमोग्लोबिन कम हो जाए, जो मिनरल्स हैं जो बॉडी को चाहिए फंक्शन करने के लिए वो कम हो जाएं, तब भी हेयर थिनिंग बहुत तेज़ी के साथ में होने लगती है। दोस्तों होता यह है कि हमारे स्कैल्प में नीचे छोटी छोटी शिराएँ हैं, नसें हैं, जिनसे ब्लड का फ्लो जाता है और वो फ्लो न्यूट्रिशन लेकर के हमारे बाल के फॉलिकल यानी कि जड़ तक वो पहुंचता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कुछ केसेस में जो हमारा जो खून का रक्त प्रवाह है वो स्कैल्प में उतने इफेक्टिव तरीके से नहीं होता है जितने इफेक्टिव तरीके से उसको होना चाहिए, या हमारे ब्लड के अंदर में जो न्यूट्रिशनल कंपोनेंट हैं वो घट जाते हैं, तो हमारे जो है जो बालों की जो जड़ हैं उनके अंदर में न्यूट्रिशनल वैल्यू कम पहुंचती है, तो हेयर थिनिंग स्टार्ट धीमे धीमे हो जाता है। अलोपसिया Alopecia के केस में ये होता है कि कोई स्कैल्प पे इन्फेक्शन हो जाता है, उसकी वजह से चकत्ते बन जाते हैं। मेल पैटर्न जो है वो हेरिडेटरी हो सकता है या हार्मोनल इनबैलेंस की वजह से भी हो सकता है। मोस्टली केसेस में मेल पैटर्न बाल्डनेस हेरिडेटरी होता है।
लेकिन हेरिडिटरी के केस में भी हम होम्योपैथिक से इसको काफ़ी कंट्रोल कर सकते हैं और इसका प्रोग्रेस को रोक सकते हैं। Alopecia के केस में होम्योपैथी बहुत अच्छा काम करती है। Alopecia में जो इन्फेक्शन होता है वो दूर हो जाता है, बाल फिर से उगने लगते हैं और हेयर थिनिंग के केस में तो कमाल कर देती है। धीमे धीमे न्यूट्रिशनल वैल्यू मिलने लगती है बालों को और बालों की जो मोटाई है वो बढ़ने लगती है। तो आइए जानते हैं कैसे हम होम्योपैथिक से इनको ट्रीट कर सकते हैं, इन कंडीशन को कर सकते हैं। बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके साथ कुछ भी ऐसा हो रहा है, अगर आपको स्पॉट बाल्डनेस हो गई है या फिर मेल पैटर्न बाल्डनेस है या हेयर थिनिंग हो रही है तो बिल्कुल ना घबराएं। होम्योपैथी में इसकी बहुत अच्छी दवाई है। जबोरंडी दोस्तों एक बहुत ही फेमस मेडिसिन है, जिसको होम्योपैथ अपने अपने तरीके से एक्सरसाइज करते आए हैं, पर ज़रूरत है इसको सही तरीके से लेने की। अगर इसको सही तरीके से लिया जाए तो ये बहुत अच्छा इम्पैक्ट करती है, बहुत अच्छा इफेक्ट करती है। मोस्टली केसेस में सही तरीके से नहीं ली जाती है, इसलिए इसका फ़र्क नहीं दिखता है। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे हम इसको सही तरीके से ले सकते हैं। तो हमको स्टोर से जबोरंडी का मदर टिंचर लेना है और जबोरंडी थर्टी सी एच का डाइल्यूशन लेना है। जबोरंडी जो मदर टिंचर है वो बेस मेडिसिन है, यानी कि अर्क है जबोरंडी का, और जबोरंडी थर्टी सी एच अल्कोहल में डाइल्यूट करके बनाई गई है। तो ये दो मेडिसिन लेंगे जिसमें जबरंडी मदर टिंचर को हम लगाएंगे, यानी कि जबोरंडी मदर टिंचर से हम एक ऑयल बनाएंगे। वो आपको प्रोसेस में बताएंगे कैसे आपको ऑयल बनाना है और जबोरंडी थर्टी सी एच को कैसे पीना है वो भी हम आपको बताएंगे। दोस्तों तो हम पहला नंबर दूसरा नंबर हमने दिखाया है इसमें। तो पहला नंबर ऑयल है, दूसरा नंबर पीना है। तो पहला ऑयल में हम क्या करेंगे कि हम जबोरंडी का एक ऑयल बनाएंगे। जबोरंडी का ऑयल कैसे बनाएंगे? <coughs> सॉरी, तीस एम एल जबोरंडी मदर टिंचर ले लेंगे, क्योंकि मदर टिंचर जो आती है बोतल वो तीस एम एल की आती है। उसमें पंद्रह एम एल ऑलिव ऑयल मिलाएंगे और पंद्रह एम एल कोकोनट यानी कि नारियल का तेल मिलाएंगे। तो तीस एम एल जबर जबोरंडी का मदर टिंचर, पंद्रह एम एल ऑलिव ऑयल और पंद्रह एम एल कोकोनट ऑयल को लेकर के एक बोतल में मिला लेंगे, एक सौ एम एल की बोतल में डाल लेंगे <clears throat> जिसमें साठ एम एल का ये सॉल्यूशन बन जाए, यानी कि ऑयल बन जाए। तो इन तीनों को मिला करके आप ऑयल बना लेंगे, जिसे हम जबरंडी ऑयल यहाँ पर बोल रहे हैं। सेकंड जो है मेडिसिन जबोरंडी थर्टी सी एच है, इसको पियेंगे। तो यानी कि जबोरंडी ऑयल को लगाएंगे और जबोरंडी thirty C H diluted medicine को पियेंगे। तो लेना कैसे और लगाना कैसे ये भी हम आपको बता रहे हैं। तो आप क्या करेंगे कि डेली स्कैल्प पे मसाज करेंगे। मसाज जो मेल, जो नीचे हमने दो तस्वीर बताई हैं, एक, एक जेंटलमैन बने हुए हैं, एक लेडीज बनी हुई है, तो इस तरह से आप जड़ों में मसाज करेंगे। आप क्या करेंगे रोज़ शाम को, अगर आप दिन में नहीं लगा सकते हैं क्योंकि जबरंडी के ऑयल में थोड़ी स्मेल आती है, अगर आप सुबह शाम लगा लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। आप नहीं लगा सकते हैं तो रात को जो है आप इसकी जड़ों में मालिश करके सो जाएं और सुबह धो लें।
और अगर आप सुबह भी इसको अगर लगा सकते हैं सुबह शाम तो बहुत अच्छा होता है, बट आप ऑफिस जाते हैं तो आपको लगता है कि स्मेल आएगी, तो आप रात में लगा के इसको सो जाएं, सुबह इसको साफ़ कर लें और अपना जो भी नॉर्मल ऑयल लगाते हैं वो उसमें लगा लें। दोस्तों अगर बादाम का ऑयल आप लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उसमें स्मेल नहीं होती है, न्यूट्रिशनल वैल्यू आपको मिलती रहेगी। आप जो है फैंसी ऑयल से बचें। दूसरा, Jaborandi जो है थर्टी सी एच का जो डाइल्यूशन है वो फोर ड्रॉप्स जीभ पर डाल के थ्री टाइम्स डे लेना है, यानी कि सुबह दोपहर शाम लेना है, तीन बार लेना है। अब इनको लेने से आपके साथ में क्या होगा वो हम बताते हैं। जब आप Jaborandi का ऑयल लगाएंगे स्कैल्प में तो जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो आपके बालों की जड़ों को मिलनी शुरू हो जाएंगी। इसमें ऑलिव ऑयल है जो बहुत अच्छा न्यूट्रिशनल है, न्यूट्रिशनल वैल्यू उसमें बहुत होती है, वो आपके बालों को मिलनी शुरू हो जाएंगी। कोकोनट से भी आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू मिलेंगी। कोकोनट में बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं, गुड़ होता है जो इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, ऐसे गुड़ हैं कोकोनट ऑयल के जो इन्फेक्शन को दूर करने के काम आते हैं। और Jaborandi ऑयल खुद में एक बहुत अच्छा वाइटलाइजर है बालों के लिए, तो उनको वाइटल जो रिक्वायरमेंट है वो उनकी पूरी होती रहेगी। जब आप स्कैल्प पे अच्छे से मालिश करेंगे तो स्कैल्प में अंदर चला जाएगा दोस्तों, ये बालों की जड़ों तक चला जाएगा, उनको न्यूट्रिशनल वैल्यू देगा। और उसके अलावा ब्लड का फ्लो, अगर आप इसको अच्छे से मालिश करेंगे तो वहाँ पर ब्लड का फ्लो भी इंक्रीज होएगा। दूसरा, जब Jaborandi थर्टी सी एच जो medicine four drop three times a day लेंगे, ये आपकी जो अंदर में जो ब्लड फ्लो हो रहा है, शिराओं में जो ब्लड फ्लो हो रहा है ऊपर सिर में, वहाँ पे उसको भी इंक्रीमेंट हो जाएगा। उसके अलावा आपकी बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है उसको ये प्रोवोक करेगी और कुछ इस तरह से प्रोवोक करेगी कि आपके स्कैल्प में न्यूट्रिशनल वैल्यू जानी शुरू हो जाए। उसका Jaborandi ये कैसे काम करती है इसका एक अलग चैप्टर है, अगर मैं बताने चलूँगा तो आधा घंटा उसी में ही <laughs> चला जाएगा। Jaborandi थर्टी सी एच जो है वो four drops three times a day लेना है आपको, और Jaborandi ऑयल सुबह शाम लगाना है। अदरवाइज आपको शाम को लगा के, के सोना ही है इस ऑयल को। अगर आप ये करते हैं तो धीमे धीमे आप पाएंगे कि आपके जहाँ बाल नहीं थे, जो बाल्डनेस की समस्या थी, स्पॉट बाल्डनेस की समस्या, वो ठीक हो गई है। नए बाल धीमे धीमे आपको दिखने शुरू हो जाएंगे महीने भर में। जो अगर बाल जो हेयर थिनिंग हो रही है, हेयर फॉल जो बहुत ज़्यादा हो रहा है, वो रुक जाएगा धीमे धीमे, बीस से पच्चीस दिन में बिल्कुल रुक जाएगा। और आपका महीने भर के बाद में धीमे धीमे आपको बाल नए आते दिख जाएंगे। और जो पुराने बाल होंगे, जो ऑलरेडी जो नए बाल आएंगे, पुराने बाल गिरेंगे नहीं, और जो नए बाल आएंगे उनका स्टार्ट थोड़ा सा पुराने बाल के मुकाबले मोटा होगा। तो इस तरह से अगर हम इसको करेंगे, दो तीन महीने अगर लगातार इसको करते हैं तो बाल मजबूत और घने आ जाएंगे। उसके अलावा जो हेयर स्पॉट बाल्डनेस है वो अब तो हमने बता दिया, वो ठीक हो जाती है, इससे हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाती है। उसके अलावा जो हेरिडेटरी यानी कि मेल पैटर्न बाल्डनेस, उसमें ये बहुत अच्छा असर करती है, उस प्रोग्रेस को ही धीमे कर देती है। तो जैसे ही स्टार्ट होता है, अगर किसी को हो रहा है, अगर वो लगा लेना स्टार्ट कर देता है तो उनकी ये समस्या बढ़ेगी नहीं, वहीं की वहीं रुक जाएगी। कुछ केसेस में बाल वापस भी आ जाते हैं। और जिनको काफ़ी हो चुकी है वो अगर इसको लगातार लगाते हैं तीन चार महीने तो धीमे धीमे उनके नए बाल धीमे धीमे उगने लगते हैं, दिखने लगते हैं और उनकी जो प्रोग्रेस है, करंट कंडीशन है, वो एटलीस्ट रुक जाती है, वो आगे नहीं बढ़ती है। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कैसे आप baldness, hair fall, hair thinning से होम्योपैथी की मदद से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हैं, होम्योपैथी बहुत वंडर करती है और कमाल करती है। आपकी प्रॉब्लम इस Jaborandi सॉल्यूशन से दूर हो जाएगी। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा होम्योपैथी में, होम्योपैथी दवा खाना खाने के तीस मिनट पहले या खाना खाने के तीस मिनट बाद ही लें, क्योंकि अगर आप खाने के साथ लेते हैं या खाने के आगे पीछे लेते हैं तो इसका इफेक्ट कम हो जाता है। कोशिश कीजिएगा होम्योपैथिक की कोई भी मेडिसिन खाना खाने से तीस मिनट पहले या खाना खाने के तीस मिनट बाद ही लें। लगाने वाली जो मेडिसिन है ऊपर जो है एप्लीकेशन एप्लीकेशन वाली जो मेडिसिन है वो तो आप कभी भी ले सकते हैं, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो खाने वाली मेडिसिन है उसमें एक गैप रखना ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो, हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमें सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन आइकन ज़रूर दबाइएगा। धन्यवाद।